पहली रात। तब लड़कियों ने कहा कि अब आशी उस कमरे में जा रही है जहां उसकी पहली रात होगी, लेकिन उससे पहले उसे फिर से आंखों पर पट्टी बांधनी पड़ी क्योंकि वे चाहती थी कि उसका दूल्हा उसकी आंखों पर से पट्टी खोले और आनंद उठाए। सो वे उसकी आंखों पर पट्टी बांधकर उस कमरे में ले गए जहां वे उसकी पहली रात के लिए बिस्तर सजाते हैं। फिर उन्होंने उसे बिस्तर पर बिठाया और उसका घूंघट पूरी तरह से नीचे कर दिया।
पहली रात। कुछ देर बाद अंकिता ने कमरे में प्रवेश किया और दरवाज़ा बंद कर लिया। अंकिता ने आशीष से कहा कि तुम्हें यह सब कैसा लग रहा है। आशीष बहुत गुस्से में था और उसने अंकिता से कहा कि यह उसके लिए बहुत अपमानजनक हो रहा है और उसने नहीं सोचा था कि ऐसा हो सकता है, इसलिए आशीष गुस्से में अपनी आंखों पर से पट्टी और उन टेप वाले हाथों को खोलने का आदेश देता है। अंकिता ने मुस्कुराते हुए कहा कि उनकी नई पत्नी को इस इलाज से कुछ समझ नहीं आया। आशीष ने पूछा कि वह कौन सा इलाज बताना चाहती है, तो अंकिता ने कहा कि मेरे पुराने पति में पुरुष अहंकार बहुत मजबूत था और उसे अभी भी यह महसूस नहीं हुआ कि सभी लड़कियां उसे क्या सिखाना चाहती हैं, इसलिए आशीष आज की रात एक बड़ी मज़ेदार रात होगी और उसे अपने पति के सभी आदेशों का पालन करना होगा यदि वह चाहता है कि उसका पति उसे कुछ भी करने के लिए मजबूर नहीं करें।
अंकिता ने कहा कि पहले हम रात के नियम पर चर्चा करते हैं। सबसे पहला, तुम मुझे नाम से नहीं बुलाओगे, इसलिए तुम पति जी या पाटीदेव बोलोगे। अगर तुम्हें कुछ चाहिए तो वह एक अच्छी पत्नी की तरह अनुरोध करोगे और सबसे ज़रूरी विनम्र रहें और रात का मज़ा उड़ाएं। तो आशीष ने अंकिता को पति जी कहकर संबोधित किया और उनसे अनुरोध किया कि उसकी आंखों पर से पट्टी और टेप किए हुए हाथ खोल दें। अंकिता ने कहा कि अब यह एक आज्ञाकारी पत्नी की तरह बेहतर है। तो अंकिता ने आशीष का घूंघट उठाकर आंखों पर से पट्टी खोल दी। उसके बाद आशीष ने पलंग की सजावट देखी, पलंग फूलों से ओतप्रोत है। अब आशीष ने टेप किए हुए हाथ खोलने का अनुरोध किया, लेकिन अंकिता ने कहा कि उसने इसे इसलिए नहीं खोला क्योंकि वह अपनी पत्नी पर पूरा नियंत्रण चाहती है और यह बीमा था कि उसकी पत्नी कुछ नहीं कर सकती।
आशीष को समझ नहीं आया, लेकिन इसके बारे में पूछने में असफल रहा। तब अंकिता ने कहा कि पहले वो देखना चाहती हैं कि उनकी बहन ने उन्हें क्या गिफ्ट किया है। तो उसने पहला डिब्बा खोला जिसमें उसने दुल्हन के लिए दुल्हन का नाइट गाउन पाया। तो अंकिता ने कहा कि उसे यह पोशाक पसंद है, लेकिन यह बाद के लिए थी। फिर दूसरा डिब्बा खुला और दो जोड़ी हथकड़ी थी और अंकिता की एक बुरी मुस्कान थी और उसने कहा कि यह वह उपहार है जो उसे सबसे ज्यादा पसंद है और उसने आशीष को दिखाया और उसे इसके लिए तैयार रहने के लिए कहा। यह देखकर आशीष डर गया और उसने सोचा कि अंकिता इन हथकड़ी का क्या करेगी। लेकिन मुख्य चौंकाने वाली बातें सामने आने वाली हैं। अगले और आखिरी डिब्बे में कुछ ऐसा था जो आशीष सपने में भी नहीं सोच सकता था। वह एक स्ट्रैप ऑन डिल्डो है। अंकिता हंसने लगी और कहा कि उसकी बहनें पहली रात के बारे में बहुत गंभीर लग रही थीं और उसने आशीष को दिखाया और अपनी नई पत्नी की राय के बारे में कहा क्योंकि उसके पति को रात में इसका इस्तेमाल करना चाहिए या नहीं। आशीष अब कुछ भी सोचने की स्थिति में नहीं था। यह देखने के बाद कि उसने पूछा कि इसका उपयोग करने का क्या मतलब है और उसकी आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने कहा कि यह सभी लड़कियों का मुझ पर बहुत ज्यादा अत्याचार होगा।
आवश्यक सूचना, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, फिर लाइक बटन को दबाएं और वीडियो को शेयर करके जिम्मेदार यूट्यूबर होने का फर्ज निभाएं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Subscribe now and press the bell icon.
आपका प्यार ही है हमारा मोटिवेशन।
Never miss an
तो उसने अंकिता से कहा, यह असहनीय यातना की तरफ जा रहा है, मैं तुम्हारा गुलाम नहीं हूँ और तुम मेरी पत्नी हो, इसलिए मैं तुमसे दया करने और चीजों को छोड़ने और इस भारी लहंगे से बाहर निकलने में मेरी मदद करने का अनुरोध करता हूँ। सोना। अंकिता जानती थी कि यह बहुत दूर जा रहा है, लेकिन वह इस सुनहरे मौके को बर्बाद नहीं करना चाहती थी। तो उसने आशीष से कहा कि वह जानती है कि मूल रूप से पति-पत्नी कौन थे, लेकिन इस रात के लिए वह आशी पत्नी है, न कि पति आशीष, और वह रात को उबाऊ नहीं करना चाहती है। तब अंकिता ने कहा कि वह चाहती है कि उसकी पत्नी एक अच्छी पत्नी की तरह उसके आदेश का पालन करे और जिससे उसे पति होने का सुख मिले, और उसे अपनी पत्नी के लिए एक सॉफ्ट कॉर्नर था, इसलिए उसने अपनी दया दिखाई और अपनी पत्नी को कुछ विकल्प दिए, लेकिन तभी यदि वह अपने पति के सभी आदेशों का पालन करती है और यदि वह असफल होता है तो सभी विकल्पों का उपयोग किया जाएगा।
अंकिता का दबदबा देखकर आशीष घबरा गया लेकिन चुप रहा। उसके बाद अंकिता ने उसे खड़े होने के लिए कहा और आशीष ने वैसा ही किया जैसा उसने कहा। फिर उसने उसकी कमर की जंजीर खोली और उसके कंधों का दुपट्टा उतार दिया और फिर उसके सिर से लगा हुआ दुपट्टा उतार दिया। आशीष को भारी कमर की जंजीर उतरने से कुछ आराम मिला और यह उसके चेहरे पर दिख रहा था और अंकिता ने इसे नोटिस किया। उसके बाद अंकिता ने फिर से पूरे घूंघट की तरह उसके सिर पर दुपट्टा कर दिया। आशीष चुप रहा लेकिन अंकिता ने उसकी खुली कमर पर चुटकी ली और कहा कि तुम अपनी भारी कमर की जंजीर से नहीं बच पाओगे क्योंकि यह उसकी सजा है। आशीष ने ना के लिए अपना सिर हिलाया और उससे अनुरोध किया कि वह इसे फिर से न पहनाए, यह बहुत भारी है। अंकिता ने कहा कि वह यहाँ हर चीज़ की शिकायत करने के लिए नहीं आया, इसलिए अगर उसकी तरफ से एक और शिकायत आई तो उसके लिए ठीक नहीं होगा। और फिर अंकिता उसे जकड़ लेती है और उसकी कमर की जंजीर बांध फिर से बढ़ देती है और आशीष की कमर पर वजन फिर से बढ़ गया। अब अंकिता ने उसे दीवार की ओर धकेला और उसका मुंह दीवार की ओर कर दिया और फिर दीवार की ओर मुंह करके खड़े होने का आदेश दिया। फिर उसने दुपट्टा उसके सिर से खींच लिया। उसके बाद उसने उसकी आंखों पर पट्टी बांध दी। फिर वह उसकी पीठ पर अपनी उंगली घूमती है और अपने मुंह से ब्लाउज की डोरी खोलती है और इससे उसके पूरे शरीर पर भारी सनसनी पैदा कर दी। अंकिता ने हंसते हुए कहा कि तुम्हें इतनी छोटी सी हरकत से नहीं डरना चाहिए और अंकिता ने ऐसा तब तक जारी रखा जब तक कि आशीष कराहने न लगा। फिर उसने उसका ब्लाउज खोलकर उसके कंधे से उतार दिया और उसकी पीठ और कंधे पर किस करने लगी। तभी उसने उसकी पीठ पर लव बाइट दी और आशीष को इसका एहसास हुआ। अंकिता ने मजाकिया अंदाज में कहा कि उसे लग रहा था कि उसकी दुल्हन को लव बाइट पसंद है, इसलिए उसने उसे सिर्फ एक देकर निराश नहीं किया और उसके कंधे पर बाइट दे दी। आशीष ने उसे न काटने का अनुरोध किया लेकिन अंकिता चालू रही। उसने उत्साह में कहा कि यह उसकी रात है और वो अपनी दुल्हन को पूरी खुशी देने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी और यह तो बस एक शुरुआत थी, अब रात में आगे क्या होगा देखते जाओ।
फिर उसने ब्लाउज और ब्रा उतार दी और अपने नकली छुपाने के लिए उसका हाथ अपने आप सामने आ गया। अंकिता ने कहा कि उसने वही किया जो एक लड़की अपने बचाने के लिए करती। फिर अंकिता ने उसे अपने हाथ ऊपर उठाने का आदेश दिया और कहा कि वो जानता है कि नकली हैं तो वो उन्हें क्यों छिपाना चाहता है। आशीष ने अपने हाथ दीवार की तरफ उठा दिए, क्योंकि ब्रा उसके बूब्स को पोजीशन में पकड़ रही थी, इसलिए अब बूब्स का वजन उसकी त्वचा को नीचे की ओर धकेलता है और इससे उसकी छाती पर दर्द होता है। अब अंकिता ने उसके दोनों पकड़कर धीरे से दबाया, फिर उसने उसे अपनी तरफ घुमाया और उसके होठों को अपने होठों से छुआ और उसके होठों पर काटने के साथ एक लंबा चुंबन दिया। आशीष कुछ नहीं कर सकता था क्योंकि अभी भी उसकी आंखों पर पट्टी और हाथ बंधे हुए थे और वो हिल भी नहीं सकता था। उसके बाद अंकिता ने कहा कि तुम्हारे पास दो विकल्प है, क्योंकि मैंने तुम्हें विकल्प देने का वादा किया था, तो ऑप्शन है वो अपने गहने पहले उतार दे या लहंगा। वो जानती थी कि वो भारी लहंगा चुनेगा और जैसा कि उसने सोचा था आशीष ने लहंगा चुना। अब अंकिता अपने होठों को उसकी कमर तक ले जाकर बाईं तरफ चूमा और फिर उसने लहंगे की गांठ खोल दी। लहंगा अपने वजन से नीचे गिर गया और उसने एक एक करके उसका पैर उठाया और लहंगा उठाकर अपने वार्डरोब में रख लिया। अब उसने उसे खुद पैंटी उतारने का आदेश दिया और आशीष ने पैंटी को उतारने में संकोच किया। अंकिता मुस्कुराई और उससे कहा कि उसे देखने वाला कोई नहीं है और उसने उसे कई बार ऐसे देखा है, इसलिए शर्माओ मत और इसे हटा दो।
अंकिता उसे पूरी तरह से देखकर खुश हुई और फिर उसने कहा कि अब उसके ब्राइडल नाइट गाउन का समय है, लेकिन पहले उसे कुछ मज़ा चाहिए था, इसलिए उसने आंखों पर से पट्टी खोल दी। फिर अंकिता ने कहा कि पहले उसे अपने पति के लिए समर्पण दिखाना होगा, इसलिए उसे कुछ करना होगा। फिर वह कुछ देर सोचती है और बिस्तर पर बैठ जाती है और कहती है कि उसे अपने घुटने पर उसके पास आना है और फिर अपने पति के पैरों को पांच बार चूमना है और हर बार जब वह चूमता है तो उसे कहना पड़ता है कि वह बहुत भाग्यशाली है कि उसे इतना अच्छा पति मिला, इसलिए वह एक अच्छी पत्नी होगी जैसा उसका पति चाहता है। आशीष यह सुनकर क्रोधित हो गया और बहस करने से खुद को रोक नहीं सका, इसलिए उसने पूछा कि वह उससे क्या चाहती है। जब वह ठीक वही कर रहा था जो उसने बताया था तो वह इस प्रकार की अपमानजनक बातें क्यों करना चाहती थी। उसने कहा कि वह उस पर पूरा नियंत्रण चाहती है और इसी के बीच उसका पुरुष अहंकार आ गया। वह चाहती थी कि वह एक पुरुष की तरह रात बिताए और वह एक महिला को पसंद करे, इसलिए उसे रात में उसकी स्थिति याद दिलाना आवश्यक था। तो आशीष को यह उसकी सुंदर पत्नी की तरह करना पड़ा।
आशीष फिर से बहस करने की स्थिति में नहीं था और तो उसने खुद को अपने घुटने पर बिठा लिया और उसके पैरों को चूम लिया और वह सब कुछ कह दिया जो वह चाहती थी। उसने ऐसा पांच बार किया और इससे उसकी आंखों में आंसू आ गए। उसकी आंखों में आंसू देखकर अंकिता ने उसे दुखी न होने के लिए कहा क्योंकि यह तो बस एक शुरुआत थी और आगे और भी बहुत कुछ था। फिर उसने उसे बिस्तर पर लेटने का आदेश दिया और उसने बिना किसी सवाल के ऐसा किया। उसके बाद उसका हार उतार दिया और उसके पेट पर बैठ गई और उसके हाथों को अपने हाथों से पकड़कर उसके होंठ और गर्दन पर चूमने लगी। अब आशीष को इसमें मजा आ रहा था और वह भी उसे किस करने लगा। पंद्रह मिनट किस करने के बाद अंकिता ने उसे नाइट गाउन पहनाया और फिर वह उसकी मस्ती करने लगी। अंकिता ने कहा कि जैसा कि वह जानता है कि तुमने पहले की अपनी ड्रेसिंग नहीं देखी थी, इसलिए उसे फिर से आंखों पर पट्टी बांधनी पड़ेगी। तो उसने उसकी आंखों पर पट्टी बांधी और फिर उसे ब्रा और पैंटी पहनाई और फिर नाइटगाउन पहनाया। इसके बाद उन्होंने उनके सिर के जेवर उतार दिए और उनके बालों को खुले अंदाज में बनाया। उसके शरीर पर अभी भी झुमके, चूड़ियां, पायल, मंगलसूत्र और भारी कमर की जंजीर बनी हुई थी। अंकिता ने आशीष की आंखों पर से पट्टी खोल दी। फिर अंकिता ने श्वेत वस्त्र पहन लिया। आशीष ने खुद को गुलाबी नाइटी में पाया और यह अर्ध पारदर्शी है। अंकिता ने कहा कि नाइटगाउन की सबसे अच्छी बात यह थी कि वह सिर्फ एक नॉट खोलती थी और उसमें उनका पूरा शरीर एक्सपोज हो जाता था। फिर उसने कहा कि कुछ याद आ रहा है, वह अब एक जैसा दिख रहा है, है जैसा कि अंकिता अपनी शादी की रात दिख रही थी। आशीष अपनी पहली रात में बिल्कुल राजकुमारी लग रही थी। उम्मीद है कहानी आपको पसंद आई होगी। ऐसी ही कहानी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले। अपने सुझाव या शिकायत नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में बताओ। जल्द मिलेंगे अगले मज़ेदार वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.